Hello friends, welcome to my channel KalpiTips। इस बार की वीडियो में हम कुछ नया ट्रिक सीखेंगे। हम देखेंगे कैनवास मतलब bukram का यूज़ करके गोल गला कैसे बनाते हैं। इसके पहले मैंने विदाउट कैनवास से कैसे गोल गला बनाते हैं वो भी वीडियो बनाई हुई है। इसके लिए हमने लिया है ये टॉप का फ्रंट पार्ट है और ये देखिए इसी ड्रेस का पीस लिया है और canvas paper means bukram और मेजरमेंट टेप, पेन और सीज़र। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले हम पेपर पे, canvas paper पे ड्राफ्टिंग करते हैं। यहाँ पे मैंने छोटा पीस लिया हुआ था, वो लिया है। और यहाँ पे देखिए हमारा गला जो है छः इंचेस में डीप है, मतलब छः इंचेस का डीप गला है ये। और उसके बाद वो जो ऊपर जो गले का जो गैप होता है वो सेवन इंचेस तक है। इसके लिए हमने ऊपर देखिए साढ़े तीन इंचेस लिया है, साढ़े तीन और साढ़े तीन डबल सेवन इंचेस। और यहाँ पे मैंने साढ़े तीन इंचेस पे मार्किंग किया हुआ है। और यहाँ से मतलब जो यहाँ मैंने मार्किंग किया है वहाँ से लेके तिरछा छः इंचेस पे मार्किंग किया है। उसके बाद बॉटम साइड में भी साढ़े तीन इंचेस का मार्किंग करके सीधा जोड़ लिया है। ये जो हमारा स्क्वायर बना है यहाँ से कॉर्नर पे, यहाँ पे देखिए तिरछा एक इंच या पौना इंच तक तिरछा इस लाइन का सेंटर निकाल के, मतलब बीच का पॉइंट निकाल के क्वार्टर इंच तक आप बाहर ड्रॉ कीजिए और उसके बाद इसको राउंड शेप दीजिए। बहुत ही प्यारा गोल गला बन जाता है। देने के टाइम पे डायरेक्ट ड्रॉ नहीं करना है, छोटे छोटे डॉट डॉट करके फिर इसको अच्छे से शेप देना है। अपना ये शेप जो है अच्छा बन जाता है। जो फर्स्ट टाइम बनाते हैं उनके लिए बहुत ही आसान तरीका है ये, बहुत ही अच्छी ट्रिक है, आप ज़रूर ट्राई कीजिए। आप चाहिए तो यहाँ से सीधा भी राउंड कर सकते हैं। ड्रॉ करने के बाद एक एक इंच का गैप रख के बाहर के साइड से भी ड्रॉ कीजिए। ये इसका कटिंग करते हैं। पहले हमें जो अंदर की साइड पे जो शेप बनाया है वो कट करना है, फिर हमें बाहर से जो शेप बनाया वो भी कट करना है। जो बड़ा वाला पार्ट है वो यूज़ नहीं है, ये जो हमने पट्टी पतली बनाई है कटिंग करके उसका यूज़ करना है।
मैंने काट के ली थी वो पट्टी को हमने इस पेपर जो छोटा पीस लिया था कपड़े का उस पर मैंने स्टिक कर दिया है प्रेस करके। और ये जो canvas paper जो है bukram बोला जाता है उसको, इस पेपर का जो शाइनिंग वाला पार्ट जो है वो कपड़े की तरफ रख के उसको स्टिक करना है। अगर आप दूसरी वाली साइड पेपर पे रखेंगे तो वो चिपका नहीं जाएगा। सकते हो ये हमारा जो गले का ऊपर डिस्टेंस कितना है, देखिए सेवन इंचेस का इसका डिस्टेंस था और ये प्रॉपर परफेक्ट आया हुआ है। चलिए अभी इसको हम क्या करेंगे, इसको फोल्ड करके इसका हाफ ऊपर सेंटर पे एक पॉइंट करेंगे, कैंची से थोड़ा कट लगाएंगे और बॉटम साइड में भी उसको कैंची से एक पॉइंट करेंगे। अभी हम इसको अंदर की तरफ से ये जो राउंड शेप है उसको कैनवास के पेपर के साथ सिलाई करेंगे अंदर के साइड से, साइड साइड से, ज़्यादा डिस्टेंस नहीं रखना है, एकदम साइड साइड से सिलाई करनी है क्योंकि ये पेपर कपड़े से चिपका रहे। आप अपनी पसंद से पौना इंच तक भी रख सकते हो, मैंने आधा इंच तक रखी है। ये जो पट्टी है धीरे धीरे राउंड शेप में सिलाई करते जाना है, अंदर अंदर की तरफ फोल्ड करके। इसमें छोटी छोटी चुन्नियाँ भी आएगी मगर उसको अंदर की तरफ फोल्ड करते करते सिलाई करनी है। आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे अंदर के साइड से राउंड शेप में सिलाई कर ली है ताकि पेपर कपड़े से छूटे नहीं। और दूसरी, दूसरा पॉइंट जो है यहाँ पे मैंने साइड साइड से भी फोल्डिंग करके सिलाई कर ली है। और यहाँ पे टॉप और बॉटम में भी मैंने सेंटर का पॉइंट बताया हो। कुर्ते को हमें सीधा रखना है, उल्टा करना नहीं है। सीधी साइड रख के यहाँ पे मैंने जो गोल गले का डिज़ाइन बनाया है वो रखना है, वो उल्टी साइड से ही रखना है। और यहाँ पे मैंने पिनअप किया है ताकि सिलाई करते हुए ये कपड़ा हिले नहीं, ये पैटर्न हिले नहीं। चलिए इसको अंदर की तरफ से अभी पिनअप करके मैंने दो पिनअप किया है और अभी अंदर की तरफ से हम साइड साइड से जहाँ पहले मैंने सिलाई की थी वहीं पे वापस सिलाई करेंगे। सिलाई करने के बाद ये पिन हटा दीजिए। उसके बाद हमें जहाँ से हमने सिलाई की है वहाँ थोड़ा डिस्टेंस पे क्वार्टर इंच, आप चाहिए तो क्वार्टर इंच का डिस्टेंस रख के भी कैंची से कट कर दीजिए। कटिंग करने के टाइम पे सिलाई ना कट जाए इसका ध्यान रख। ये देखिए कटिंग करने के बाद हमें यहाँ पे छोटे छोटे तिरछे तिरछे कट लगाने हैं। कट लगाने के टाइम पे भी हमें ध्यान रखना है कहीं हमारे सिलाई ना कट जाए क्योंकि ये पूरा गले का डिज़ाइन ख़राब हो सकता है। केयरफुली कट लगाइए। कट लगाने के बाद हम इस पट्टी को उल्टा घुमा लेंगे, मतलब अंदर की तरफ पलटी कर लेंगे।
होने के लिए आप इस पे चाहिए तो प्रेस से भी अच्छे से सेट कर सकते हैं। आप चाहिए तो इसके ऊपर मशीन से भी सिलाई कर सकते हैं या फिर अंदर की साइड से उल्टी साइड से हाथ से तुरपाई कर सकते हैं। राउंड नेक जो है, गोल गला जो है रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा लग रहा है। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड सर्कल और रिलेटिव्स में शेयर कीजिए और आप नए हो मेरे चैनल पे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching my video.